हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे चैनल GK with srk में स्वागत है। दोस्तों आज हमारा टॉपिक है राजस्थान का इतिहास। चलो दोस्तों video शुरू करते हैं। किसने बांसिया भील को मारकर बांसवाड़ा की स्थापना की तथा इस बांसिया भील के नाम पर क्षेत्र का नाम बांसवाड़ा रखा गया? तो ये जगमाल द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गिगोली का युद्ध का संबंध किससे है? तो गिगोली के युद्ध का संबंध है वो कृष्णा कुमारी से है। तो गिगोली का युद्ध था वो हुआ था 1807 में जयपुर के जगमाल द्वितीय एवं मान सिंह जो जोधपुर के थे उनके बीच हुआ था, जिसमें जगत सिंह जो द्वितीय थे उनकी विजय हुई थी। और ये युद्ध जो राजकुमारी कृष्णा कुमारी थी उसके विवाह को लेकर हुआ था और अंत में जो कृष्णा कुमारी थी उसको जहर दे दिया गया था। तो दोस्तों अगर video अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1658 के धर्मत के युद्ध में दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य औरंगजेब में युद्ध के दौरान दारा शिकोह की सेना का नेतृत्व किसने किया? तो ये किया था महाराजा जसवंत सिंह प्रथम ने। धर्मत का जो युद्ध था वो 15 अप्रैल 1668 ईस्वी को लड़ा गया था। तो शाही सेना का नेतृत्व है वो दारा शिकोह के राजा जो जसवंत सिंह प्रथम और कासिम अली थे उन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोधपुर के प्रथम शासक जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की तो वो थे मोटा राजा उदय सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रजनगर के नाम से जाना जाता है, तो ब्रजनगर के नाम से झालरापाटन जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना धाय को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हो सका? तो पन्ना धाय को कुंभलगढ़ में आश्रय प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट, राजस्थान एकीकरण के समय मत्स्य संघ में कौन सा क्षेत्र सम्मिलित नहीं था? तो कोटा सम्मिलित नहीं था। उसके याद करने का एक सूत्र है A B C D, Alwar, Bharatpur, Karauli और धौलपुर। नेक्स्ट, केसरी सिंह बारहठ का जन्म शाहपुरा भीलवाड़ा में कब हुआ? तो केसरी सिंह जो बारहठ थे उनका जन्म हुआ था 1872 ईस्वी में। नेक्स्ट, चित्तौड़गढ़ की किस रानी ने हुम, बादशाह हुमायूं से मदद मांगी थी? तो ये मांगी थी रानी कर्णवती, इसको हम कर्मावती भी बोलते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में नहीं था? तो जो सोमदेव थे वो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में नहीं थे। नेक्स्ट, गुरु नानक की वाणी सुनने सुनाने के बाद पिलाए जाने वाला शरबत को क्या कहते हैं? तो उस शरबत को बोलते हैं पोहल।
नेक्स्ट, राजस्थान में शैव धर्म को मानने वाली रियासत कौन सी है? तो राजस्थान में शैव धर्म को मानने वाली जो रियासत है वो है जोधपुर। नेक्स्ट, रूप कंवर नामक महिला किस घटना से संबंधित है? तो रूप कंवर है वो सती प्रथा से संबंधित है। नेक्स्ट, 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद से राजस्थान में सर्वप्रथम विद्रोह प्रारंभ हुआ। वह राजस्थान के किस जिले में है? तो नसीराबाद राजस्थान के अजमेर जिले में है। नेक्स्ट, नसीराबाद में विद्रोह करने वाली बटालियन थी तो वो थी पंद्रहवीं Bengal native infantry battalion. Next, अठारह सौ सत्तावन के आउवा में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या हुई? तो ये होती कैप्टन मेक मेसन की। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।